लगू योग निद्रा में आपका स्वागत है अपने मन में मुश्कान जगाएं और पीठ के बल लेट जाएं चादर ओड़ना चाहें तो चादर ओड़ लें बाजू सीधे साइड में रखें हथेलियें आकाश के और पलकों को धीरे धीरे बंद करें शरीर तथा गर्दन को हिराते हुए सुविधा जनक स्थिती में आ जाएं और जल्द से जल्द निश्चल हो जाएं सबसे पहले फिर्फडों में से बासी हवा मुह के रास्ते बाहर निकालें और नाक के रास्ते भरें फिर नाक के द्वारा लंबे सांस लें और छोड़ें किन्तु जोर नहीं लगाना है हर श्वास लिते समय मन में मुस्कान जगाएं और छोड़ते समय शरीर धर्ती को समर्पन करें तथा शरीर को शितिर होते हुए अनुभव करें योग निद्रा से भरपूर लाब के लिए जहां तक हो सके निश्चल रहें और नींद को हावी ना होने दें अंतर मुखी तो रहें किन्तु चित की वृती को जोर से एकाग्र न करें अब पासना में ध्वनियों की और ध्यान देते हैं पहले सबसे दूर की आवाजों पर जैसे ही एक ध्वनी पहचान में आती है उसे छोड़ दूसरी को पकड़ लें तक पस्चात उनसे करीब की आवाजों को पहचानें अपने कमरे से निकलती आवाजों को पहचानें और अंत में अपने सांसों की आवाजों को पहचानें अथ्वा और कोई आवास जो आपके शरीर से निकलती हो अब अंग निवास क्रिया शुरू होती है जिस जिस अंग पर मन को रखने के लिए बोला जाएगा उस उस अंग का ख्याल करना मन ही मन उसका उच्चारन करना अंग को हिलाना नहीं और नीद को रोकना दायने हाथ का अंग उठा दूसरी अंगली तीसरी अंगली चौती अंगली पांच्मी अंगली हतेली हतेली का नीचे वला भाग कोहनी कंधा बगल कमर दायनी जांग घुटना पिंधली तखना एडी तल्वा पैर का उपर वला भाग दायने पैर का अंगुठा दूसरी अंगली तीसरी अंगली चौती अंगली पांच्मी अंगली हतेली हतेली का नीचे वला भाग कोहनी कंधा बगल पांच्मी अंगली कमर बायन जांग घुटना पिंधली तखना एडी तल्वा बायन पैर का उपर वला भाग अंगुठा दूसरी अंगली तीसरी अंगली चौती अंगली पांच्मी अंगली अब इसी क्रिया को तेजी से करेंगे दाएं हाथ का अंगुठा दूसरी अंगली तीसरी अंगली चौती अंगली पांच्मी अंगली हथेली हथेली का नीचे वला भाग कलाई कोहनी कंधा बगल कमर दाएं जांग गुटना पिंडली तखना एडी तल्वा दाएं पैर का उपर वला भाग अंगुठा दूसरी अंगली तीसरी अंगली चौती अंगली पांच्मी अंगली सोना नहीं मन में दोराना बाएं तरफ चलेंगे बाएं हात का अंगुठा, दूसरी अंगली, तीसरी अंगली, चौती अंगली, पाँच्वी अंगली, हतेली, हतेली का नीचे वाला भाग, कलाई, कोहनी, कंधा, बगल, कमर, बाएं जांख, घुटना, पिंडली, तखना, एडी, तल्वा, पैर का उपर वाला भाग, अंगु दूसरी अंगली, तीसरी अंगली, चौथी अंगली, पाँच्वी अंगली, जहां चरीर और धर्ती एक दूसरे को छू रहे हैं, अब अपने मन को वहां ले जाओ. दाहिने एडी और जमीन, बाइं एडी और जमीन, दाइं पिंडली और जमीन, बाइं पिंडली और जमीन, दाया नितंब और जमीन, बाया नितंब और जमीन, पीट, पूरी पीट और जमीन, दायां बाजू और जमीन, बायां बाजू और जमीन, दायां पुठा और जमीन, बायां पुठा और जमीन, बीच में प्रिदय और जमीन, सर का पीछे वाला हिस्सा जो भूमी को छू रहा है और जमीन सर का उपर वाला भाग और अब सामने के और आएं पूरा कपाल दाएं भों बाएं भों दोनों के बीच भों मद्द दाएं पलक बाएं पलक दाएं आख बाएं आख दाया कान बाया कान दाया कपोल बाया कपोल नाक की नोक, दाइं नसी का छिद्र, बाइं नसी का छिद्र, उपर का होंट, नीचे का होंट, दोनों होंट, एक साथ, थोड़ी, दाया जबडा, बाया जबडा, गला और गर्दन सर के पीछे वारा भाग, सर के उपर वारा भाग, पूरा चहरा, तीनों एक साथ, पूरा सर एक साथ, पूरा सर, पूरा सर, पूरा सर, पूरा सर नीचे दाई हसली की हड़ी, बाई हसली की हड़ी, तोनों के नीचे सीना, सीने में दाई और दाया फेफडा, बाई और बाया फेफडा, मद्ध में हृदय, दोनों फेफडे और हृदय, एक साथ, पूरा सीना, एक साथ, सीने के नीचे पेट, पेट के दाई और जिगर, बाई और जठार, मद्ध में नाभी, नाभी के नीचे वाला पेट, नाभी के नीचे वाला पेट, नाभी के उपर वाला पेट, दोनों एक साथ, पूरा पेट एक साथ, पूरा पेट, पूरा सीना, एक साथ, पुरा धर्ड, पुरा धर्ड, नीन्द को रुखिये, जागते रहिये, अब शरीर के मुख्य भाग धाइटांग, धाइटांग पुरी, धाइटांग पुरी, बाइटांग, बाइटांग पुरी, बाइटांग पुरी, बाइटांग पुरी, दोनो टांगे एक साथ, दोनो टांगे एक साथ, दाया भाजू, दाया भाजू, पुरा, बाया बाजू, बाया बाजू, पूरा, दोनों बाजू, एक साथ, सर, धर, बाजू, और टांगे, एक साथ, सब के सब, एक साथ, पूरा शरीर, एक साथ, पूरा शरीर, पूरा शरीर, पूरा शरीर, अब शरीर में जो चक्र हैं, उनका ख्याल करेंगे, सबसे नीचे, मल और मूत्रद्वार के मध्य में, अपने मन को ले जाईए, यह मुलाधार चक्र है, मुलाधार, मेरुदंड के सबसे निम्न भाग में, अपने मन को स्थाफित करें, यहाँ है स्वादेस्थान चक्र, स्वादेस्थान, नाभी के ठीक पीछे, मेरुदंड के अंदर, अपने मन को स्थाफित करें, यहाँ है मनीपुर्ण चक्र, मनीपुर्ण, रिदय के पीछे, मेरुदंड के अंदर, अपने मन को ले जाइए, यहाँ है अनाहट चक्र, अनाहट, कंठ के पीछे, गर्दन में, सर और धर्ड जहां मिलते हैं, वहाँ है विशुद्धा चक्र, विशुद्धा, दोनों भौहों के मध्य में, जो स्थान है, उसके ठीक पीछे, प्रेन के अंदर, अपने मन को स्थापित करें, यहाँ है आजना चक्र, आजना, इसके उपर, जहां हिंदू लोग शिखा रखते हैं, वहाँ अपने मन को ले जाइए, यहाँ है बिंदू, विसर्ग, बिंदू विसर्ग से उपर, सर्ग के मध्य में, जहां बच्पन में सरकोमल रहता है, वहाँ अपने मन को स्थापित करें, यहाँ है सहस्रारा चक्र, सहस्रार, अब हर चक्र का ख्याल करेंगे, मन ही मन उचारन भी करेंगे, मुलाधर स्वादिस्थान, स्वादिस्थान मनिपर, मनिपर अनाहत, अनाहत विसुधा, विसुधा, आजना, आजना, बिंदू, बिंदू, सहस्रारा, सहस्रारा बिंदू, बिंदू, आजना, आजना, विसुधा, विसुधा, अनाहत, अनाहत, अनाहट मनिपूर, मनिपूर स्वादिस्थान, स्वादिस्थान मुलाधार, अब तेजी से ख्याल करेंगे, मुलाधार स्वादिस्थान, स्वादिस्थान मनिपूर, मनिपूर अनाहट, अनाहट विशुधा, विशुधा आजन, आजन, Bindu, Bindu, Sahasrara, Sahasrara Bindu, Bindu, आजन, आजन, विशुधा, विशुधा, अनाह sol, Anahos, Manipur, Manipur, Swadhishthahn, Swadhishthahn, Mooladhar, Swadhishthahn, Swadhishthahn, मनिपर अनाहर अनाहर विशुधा आजना आजना बिंदू बिंदू सहस्रारा बिंदू बिंदू आजना आजना विशुधा विशुधा अनाहर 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 अन अपने श्वास के प्रती सचेत हो जाएए, श्वास को आते जाते नासिका और पेट से महसूस करें, और जहां जहां शरीर भूमी को छूता है, वहां वहां अपनी चेतना को ले जाएए, और लंबे सांस लेते हुए, अपने चारों और के वातावर्ण से परिचित हो उंगलियों और अंगूठों को हिलाते हुए, पूरे शरीर में चेतना का संचार करें, और यथा शक्ती करवट लेते हुए उठ जाएं, योग निद्रा स्माप्त हुई, क्योंकर जैंडरे जाएं, और रहिए, और इम्हणूट च्सती वातावर्ण से पर में चेतना करें, बाएं से तू्चित है निद्र, फश्झत करें ले upp input लेते हुए, और रहिσें, एूंजLe enfinजएए, एूंड़्ट.